बाग गया बाग दया है वेल्कम तो गाइस माई न्यू ब्लॉक वीडियो में आपका सुवागत है दोस्तों आग जम राम नगर से खाफी है आगे लग दस बारा किलोमेटर जंगल के अंदर है आगे गाउं भी 5-6 किलोमेटर आगे हैं गाउं से पहले आपको थोड़ा जंग दिखा देखें आप इतने बड़े-बड़े पत्थर और बहुत क्यारी जगा लगए आप देख सकते हो कि रुप्र कपड़ा देख कते हो कितना बड़ा इसरा हो बाग गया बाग गया बाग बाग गया नी चे टर गया जंगल के अंदर चला गया उसके पीछे जाने कोशिश करी तक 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 तो वह काफी आगे चला गया आप नीचे देश्चे को कितनी प्यारी जगाएं और गहराई भी ठोड़ी काफी है बहुत प्यारी जगाएं और बढ़ी दिख रहे हैं अब देख सकते हैं बहुत प्यारी जगाएं अभी आपको गाउं में लेकर चलते हैं गाउं दिखाते हैं इनका शलो दोस्तों वीडियो के साथ जुड़े रहे हैं चैनल पर नहीं आता चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक करें अब थोड़ी से आगे गाउं में पहुंचने वाले गाउं आपको दिखाते हैं आगे काफी 10-12 किलमेटर दा गाउं इसके बाद रास्ता बंद हो जाता है आगे रास्ता नहीं है और हम बस पहुंचने वाले अभी हम गाउं में पहुंच के आपको दिखाते हैं यहां बादल भी बहुत हो रहा है गाइस आप दे सकते हो यह हम इस टम आम गड़ी आम गड़ी यह है काओं में बहुत चैरी चैरी जला है बहुत मज़ा आ रहा है यहां आप देख सकते हैं पहाड से पानी आ रहा है बहुत साफ पानी है यह बहुत ठंडा पानी है गाइस बिल्कुल पारव यहां मेरे जूते भी भीग गए गाइस यह नीचे की तरह भी पानी जा रहा है आप देख सकते हैं और पानी बहुत ठंडा है और कि प्यारी जगा लगी है नीचे की तरफ गाइस यह गाओं में घर है यहां चोटे-चोटे गाओं में है और आप देख सकते हैं यहां भी कितनी प्यारी जगा है आगे बस चार किलोमेटर दूर रस्ता है आगे रस्ता बंद हो जागा यह यहां की दुकाने हैं आगे बादल भी काफी हो रहा है राइस आप देख सकते हैं ओपर बादल हो रहे हैं और उपर जहां तो गुमेदे बरसाथ भी हो रही है दोस्तों इस टेम हम पार्ट कोट में आचुके हैं राम नगर से 25 किलोमेटर आगे जंगल में हैं और आप देशकते हैं मुरब्ब्ब का बाग है आप देशकते हैं पेड कैसा बरा बड़ा है काफी बाग काफी बड़ा है आपको देखने से पता लग रहा होगा और यह पा बाग तो देख लिया होगा देखो आप कैसे भरे पड़े हैं गाइस आप देशकते हो कितनी हर्याली है यहां और चोटे-चोटे घा रहे हैं बहुत प्यारी जगा लग रही है गाइस आप सामने देख सकते हो एक मंदिर दिखाई दे रहा है पहोड़ों पर चोटा सा यह काफी उपर है और यह यहां इतने प्यारे-प्यारे घर है यहां चोटे-चोटे और साफ सफा़ भी बहुत और बहुत प्यारे घर हैं यहां इस टि म में हैं पाठ कोट है काफी बड़ा एरिया है और यह देखो आप यहां जप्यारे ड़र न रहा है सब इस उविदा है यहां लाइट भी ओर यहां यब टुछरापाई लोड़ों पार्त कोट इससे आगे कुछ नहीं है इसससे आगे जंगल है हर तरफ घर प्यारे प्यारे हैं यहां बस भी आती जाती रहती है और आप देशकते हो मेरे सामने है घर कितना प्यारा लग रहा है और आगे का आप देशकते हो यहां की सडके है यहां घर और आप यहां पानी आता जाता रहता है उपर से चलता रहता है यहां लोग कपड़े दो सकते हैं पी सकते हैं पानी हमें नहीं लगता यहां किसी बात की कमी है क्योंकि घर बहुत प्यारे हैं यहां एक इस तरब आपको दे सकते हो घर पंचे काफी दूर से स्कूल पैदलाते हैं जाते हैं यहां भी आप दे सकते हो लोगों पास गाड़ी भी है और भी बहुत प्यारी जग दोस्तों अपर कभी पार्ट कोट में आना तो यहां पूरे मौज मस्ती से उंज़ॉय करना पूरा गाउं घूमना बहुत अच्छा गां है यहाँ सब कुछ खाने पीने के लिए सब कुछ मिलता है काफी बड़ा गाउं है पाट कोट मानो यह एक शहर ही है ऐसा मान सकते हो आप क्योंकि बहुत बड़ा गाउं है इस टम हम पाट कोट से निकल रहे हैं पीछे की तरफ तोड़ा वापिस आ रहे हैं और बहुत प्यारी जगा है बहुत इंजॉय करा है यहाँ काफी टाइम हो गया हमें गुमते हैं हुए और उपर पाड़ों पर बरसात हो रही है बादल बहुत हैं उपर यहाँ लाइट की भी सुविदा है और घर भी बहुत प्यारे प्यारे हैं दोस्तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना चैनल पर नए हो तो चैनल को सस्क्राइब करना दोस्तो आज का ब्लोग हम यही खतम करते हैं पाटबोर्ट आपको गुमा चुके हैं पूरा काफी बड़ा पाटबोर्ट है पर यहां मज़ा आ गूंदे हुए काफी टाइम हो गया में दो-3 घंटे हो गया यहां कुमते गूंते गूंते वीडियो पूरी देहना वीडियो को शेयर भी करना